राज़स्तान बारवी बोड़ परीक साब के लिए आज हम आपके लिए बहुती मैतोपूर्ण मॉडल प्रसनपत्र लेकर आए छे अप्रेल को होने वाली बारवी के राजनिति विज्ञान के पेपर के लिए तो बहुत ही मैतोपोन प्रश्ण पत्तर एक बार इस वीडियो को आप एंड तक देखे सारे के सारे इंपोर्टेंट प्रश्ण इसमें सामिले जो आपकी 6 अप्रेल को होने वाली राजनेती विग्यान पॉलिटिकल साइंस के पेपर में आपको ये प्रश्ण देखने को बिलेंगे तो इस पेपर को अलके में बिलकूल नहीं लेना सारे के सारे इंपोर्टेंट प्रश्ण जो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे चली आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं राजनेति विज्ञान के सभी मैतोपोन प्रस्णों को देख लेते हैं उत्तर साइट सबसे बहले एक हंड अ में आपको बहुविक प्रस्ण पूचे जाएंगे अपसंद राइट आंसर होगा इसका नेक्स्ट है कि मद्दी एसिया में 10 वर्षो यानी 2001 तक ग्रह यूद की चपेट में रहा कौन सा देख चपेट में रहा तो वो देख आपके तजाकिस्तान था आपर अपसंद राइट आंसर होगा जो 2001 तक है वो ग्रे यूद की चपेट में रहा नेक्स्ट है कि मद्धी ACI गन राजियों में संसादनों का विशाल बंडार है हाइड्रो कार्बनिक पेट्रोलियम का विशाल बंडार है नेक्स्ट है कि बांगलादेश की मुक्ति वाहिनी सेना किस देश द्वारा सयोग दिया गया बहुती महतुपून पुरस ने तो ये आपके भारत द्वारा दिया गया जैसे कि बांगलादेश मुक्ति आंदुलन मुक्ति वाहिनी सेना द्वारा चलाए गया था इसे बारत द् अतियार आर्थिक सयोग वह पर शिक्षन प्रदान किया गया है या पर अप्सन राइट आंसर होगा भारत नेक्स्ट है कि अंतराष्टी नियाले स्थिते अंतराष्टी नियाले आपके निदरलेंड देश में स्थिते या पर सव अप्सन राइट आंसर होगा निदरलेंड के हैग में स्तीत है नेक्स्ट है कि विस्व में सबसे अधिक जनसंग्या किस महादिप में निवास करती है वहोती महत्वून प्रशन है तो वो है एसिया महादिप जहां पर देशों की बात करें तो बारत, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, सीन जैसे बड़े-बड़े देश है जहापर अधिक जनसंग्या है यह सिया महादिप अप्सन राइट आंसर होगा इसका नेक्स्ट है कि 1960 में किस पार्टी का विबाजन देखना पड़ा आपके होगा Communist Party of India यहाँ पर दो अप्सन राइट आंसर होगा इसका दो अप्सन राइट आंसर है नेक्स्ट है कि स्वेत करांती के जनक किसे माना जाता है वरगीच कूरियन को स्वेत करांती के जनक माना जाता है नेक्स्ट है कि कारगिल विजए दिवस कब मनाया जाता है 20 जुलाई 1999 को कारगिल दिवस मनाया जाता है मतलब कारगिल दिवस है वो 26 जुलाई को मनाया जाता है तो 26 जुलाई 1909 में पाकिस्तान को पराजित किया था कारगिल युद्ध में भारत ने उस दिवस के कारण भारत में कारगिल दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता नेक्स्ट है कि बारत में आंतरिक आपातकाल किस प्रदान मंत्री के काल में लगाया गया बो अप्सन राइट आंसर है इंद्रा गांधी के काल में इंद्रा गांधी जब बारत की प्रदान मंत्री थी तब आंतरिक आपातकाल लगाया गया नेक्स्ट है कि पंजाब का समझोता कब संपन किया गया पंजाब का समझोता है वो कब संपन किया गया 1985 में इसको संपन कर दिया गया था वो ओप्सन राइट आंसर होगा इसका नेक्स्ट है कि रजग की स्तापना कब की गई रजग की स्तापना है वो कब की गई चौदा तक अमेरीकी विदेश निती खाली जिगह पर आधारित थी सेवी, संगठन, खाली जिगह और खाली जिगह है बहुती में पून खाली जिगह यहाँ पर पहली खाली जिगह में तो आपका आएगा यूमन राइट्स वाट्स और दूसरी में आपके आजाएगा एमनेस्टिक इंटरनेशनल इसमें आपके आजाएगा तो इस तरीके से आपको बरना तीसरी है कि खाली जिग उडिसा की राजदानी भूमनेसुवर के एक आदिवासी चेतर में स्ताफित किया गया था बहुती मैतबून खाली जिगा ये भी तो इसमें आपके पासको प्लाइंट आजाएगा पासको प्लाइंट इसमें बरना नेक्स्ट है कि तिबद के धार्मिक नेता दलाई लामा ने सन में खाली जिग था बहुत थी मैत्वण खाली जिगाए कि इंद्रा गांदी आजाएगा इंद्रा गांदी आपको यहां पर परना है फिर नेक्स चाटी खाली जिगा आती है कि सयूग्त प्रदगर्ति शिल्गडबंदन का निर्मान सन खाली जिगाए तो ये कब किया गया था 2004 में 2004 में सयू के नाम से किन देशों को जाना जाता है बहुत ही मैत्वण प्रसन है थर्ड वर्ड यानि कि तीसरी दुनिया तो इसमें गुट निर्पेक्स जो देश गुट निर्पेक्स में जो देश सामिल थे गुट निर्पेक्स देशों को तीसरी दुनिया के नाम से जाना जाता है द में 1988 में बाल्टिक देश जैसे लुत आनिया लताविया एस्टोनिया में तो तंद्रता के लिए आंदोलन हुए थे इस तरीके से इसका आंदोलन लिखना है नेक्ट है कि इद्यास की सबसे बड़ी गराज सेल किस गटना का प्रिणाम थी तो गराज सेल की बात करें तो इस त वापस बुलाई थी तो उस नेता का नाम बताना है तो सोवित संग की नेता मिखाईल गौरबाचेव ने अफगानिस्तान से अपनी सेना है वो वापस बुलाई थी नेक्स्ट है कि 1900 अंटॉन अमेरिका ने दूतावासों पर किस आतंकी संगठन ने हमला किया था तो उसका नाम था अलकाईदा नाम था अलकाईदा इसका राइट आंसर होगा नेक्स्ट है कि अमेरिका की खूपिया जेल गवांता नामों बे कहां स्तित है बहुत ही मैतोपून प्रस्ण है इसका राइट आंसर होगा क्यूबा के निकट एक छोटी से दूइप पर अमेरिका का गव ग्रजिक टोनामों भे एक नो सैनिक ठीकाना है, बहुत ही मेत्वपून प्रशन है ये, फिर नेच्ट है कि 1950-1960 के देशक में किन देशों के बीच जल को लेकर संगरश हुआ था, तो 1950 और 60 के दिसक में सीरिया, जोडेन, इजराइल के बीच जल को लेकर संगर्श हुआ था नेक्स्ट है कि बारत में मूलवासी किसको कहा जाता है बारत में मूलवासी ये वो आधिवासी या जन्यजाती लोगों को कहा जाता है बाजार मुलक अर्थव्यवस्ता किसे कहते हैं तो ऐसी अर्थव्यवस्ता जिसमें राजी का कम हस्थशेब तता खुली पर्तियों गिता हो उसे बाजार मुलक अर्थव्यवस्ता कहते हैं नेक्स्ट है कि वैस्वी करण विरोधी आंदोलन का प्रमुक आदार क्या हैं? नेक्स्ट है कि नर्मधा नदी किन राज्यों के मद्ध से ऊकर गुजरती है? तो मद्यपरदेश, गुजरात और महारास्त ये तीन राज्यों के बीचे वो नर्मदा नदी है वो गुजरती है बारवाय कि 1990 में मजदूर किसान सक्ति संगटन ने क्या मांग रखी थी तो संगटन ने आकाल रहत और मजदूरों को दी जाने वाली पगार के रिकॉर्ड का सारजनी खुलासा करने की मांग रखी थी 1990 में मजदूर किसान सक्ति संगटन ने कि खंड ब आता है जिसमें आपको 50 सब्द में उत्तर देने प्रतेक प्रस्ण दो अंक का जिसमें बहुत ही मैतोपूर्ण प्रस्ण पूचेगे पस्यासी में हुई थी इसके बारे में बताना है पूरा नेक्स्ट है कि लिट्टे क्या है इसकी प्रमुक मांगे क्या थे लिट्टे स्री लंगा का तमिल लोगों का संगटन था टाईगर्स ऑफ तमिल इलम जिसे लिट्टे का जाता था इसके बारे में बताना है नेग्स्ट है कि वी सुबैंग प्रमुक शाखा कौन कौन से है इसके बारे में बताना है नेज्ट है कि BWC BWC वज CWC क्या है बहुत ही मैतोपून प्रशन है 9 आए कि प्रियावन की सुरक्षा के लिए भारत सरकार द्वारा उठाएगे प्रमुक कदम कौन कौन से है बहुत ही मैतोपून प्रशन है इसका गठन कब किया गया था ये भी बहुत मैतोपून प्रशन है 11 आए कि स्वतंद्र पार्टी के संगटन पर संचिप्त में टिपनी लिखनी है और 12 आए कि 1971 के चुनाव में सुनाव से पूर्व गठित ग्रेट एलाइंस पर संचिप्त टिपनी लिखनी है नेक्स्ट 13 आए कि 1970 से दिसंबर माह में इंद्रा गांदीने लोकसबा के समय से पूर्व भंग करवाने की अनुसंसा क्योत की बहुत थी महतोपून प्रशन है ये 14 आए कि नर्मदा बचाओ आंदोलन के संबंद में सर्वोच नियाले में क्या निरने दिया और पनरवाहे की ऑपरेशन ब्लू स्टार किया गया वहती महतोपून प्रशन है ये सारे के सारे इंपोर्डेंट प्रशन है जो आपके 6 अपरिल के एक्जाम में देखने को मिलेंगे फिर लास्ट इसका सोलवा प्रशन है खंड बह का कि पुरुवत्तर की राज जिनीती के प्रमुक मुद्दे क्या थे बहुत ही महतोपून प्रशन है फिर आपके खंड सा आता है दिरगुतरात्मक प्रशन सतरवा प्रशन पुचाए कि बारत ने नीजी चेत्र बनाम सार्विजनी चेत्र में मध्य वर्ग अपनाना इसकतन पर अपने विचार वियक्स्त कीजिए बहुत ही महतोपून प्रशन है अठारवाई कि अफरीकी एसी आई एकता को बढ़ावा देने के लिए भारत दुआरा कियेगे प्रियासों का उलेक करना है और उनिस स्वाई कि किन कारणों से वर्ष उनिस सो सी में मध्यावर्ती चुनाव करवाने पड़े थे 20 स्वाई कि मंडल आयोग की प्रमुक सिपारिशों को बताना महतोपून प्रशन है चारों प्रशन है इंपोर्टेंट है फिर आपके खंड़ द आता है निवन्दात्मक प्रशन है जिसमें 21 स्वाए कि क्यूबा मिसैल संकट सीत यूद का चरम बिंदू था क्यों विस्तार पुर्वक समझाना बहुती मैतोपोन प्रशन है अत्वा में कि गुट निर्पेक्स का अर्थ बताते हुए समझाए कि इसने सीत यूद के समय दो दूरिताओं को चुनोती किस प्रका दो आते हुए यह भी बताईए कि चीन के आर्थिक विकास में प्रमुक चुनोतिया कौन कौन सी है वहाँते मैतोपोन प्रशन है आपके बाईसवा फिर आपके लास्ट आपके तरीसवा प्रशना आता है इस सुवतंदरता भारत के पुन निर्मान के समकष प्रमुक चुन और 22-23 के अथवा में भी important person यह सारगा सारा पूरा प्रशना पतर है वह सारे important प्रशना पतर से बनाया गया इंसे बनाया गया है तो इस प्रशना पतर को आप जरूर त्यार करें इसका उत्तर सहीद में पूरा पीडियप्ट अपने टेलिग्रम चलबर डाल दूंगा वहां से इसको फ्राप्ट कर सकते बहुतीु मैतोब способ प्राप्ट कर सकते इस पेपर को आप जरूर त्यार करेем अपने exam से पहले प्रस्छाय को प्रस्व का प्रस्ङाm बंदे माल